अगर आपको इसे बड़ा साइज बनाना है तो हमने सारे साइज डिस्कृप्शन बॉक्स में मेंशन कर दें वहाते जाके देख लें ठीक है या फिर कॉमेंट करके भी पूछे सकते हैं तो इसके लिए देखें हमने 11 नंबर का क्रोश्या हुक लिया है और तो हम चैन आज की बना रहे है तो आट आड़ साल के बचसे के अराम से आने वाला है तो देखें पहले हमने एक पूरे स्वेटर से चैन नमबर के चैन से बना है तो सिर्फ हम चैन 11 के करूषरा से बनारहे हैं आपको तीन चार साल तक की लड़की के लिए बनाना है तो आप जो है 94 चैन ले 94 चैन ले आपके आराम से आने वाला है बच्चे के तो इसी तरीके से आप साइज बढ़ा सकते हैं चैन बढ़ानी है बस हमने कुछ साइज जो है डिस्कृप्शन बॉक्स में में इसन कर दिया ह तो 106 चैन बना लिए हैं हमने अब हम इसको जोइन करेंगे फ़र्स्ट वाली चैन में जोइन करेंगे देखिए अब हमने क्रोशे होक भी चैंज करदे है 3.5 िेल्सट पर हमतेंगे अब सबस पहले हम 3 चैन बनाएंगे ठीक है को काउटकिया तो मारे इसके पासवाली चैन में डालेंगे चार तो टोटल हमें 14 बार डबल क्रोशर बनाना है दो-दो करके जो फंदे निकाले जाते हैं उसको डबल क्रोशर कहते हैं दिखिए पहले दो निकाले फिर दो निकाले ठीक है 14 बार हम double crochet बनाने के बाद आपको दिखाएगे और हाँ अगर आपको छोटा size बनाने है तो 94 चैनल ने उसके हिसाब से आपको 12 double crochet आगे और 12 double crochet पीछे बनानी है अब आपको बताएगे तो यहाँ पर हम 14 double crochet बनाएगे काउंट करके आपको दिखा दें चैन को काउंट किया तो एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा ठीक है चौदा डबल क्रोशा के बाद हम डिजाइन डालेंगे ठीक है तो इसी तरीके से अगर आप 94 चैन लेंगी तो आप 12 डबल क्रोशा के बाद डिजाइन डालें तो अब हम दो चेन ripped के तीशी वाली चैन में डालकर यहां पर एक डबल क्रोशा बनाएं या बापत इसी चगह डालेंगे एक और बनाएंगे दो हो गई फिर से इसी चेगह दालके एक बार और बनाएंगे 3 डबल क्रोश्य हो गई हमारे पास अब हम 1, 2, 3 तीन चेंग लेके बापत इसी जगे डालेंगे और फिर एक डबल क्रोश्य बनाएंगे तो हमारी एक बार डिजाइन बन गई है अब हम देखें यहाँ पर 1, 2, 3, 4 चार चेंग छोड़के पाँच भी पहली चेंग में डालकर एक डबल क्रोश्या, दो और तीन तीन बनाने के बाद तीन चेंग लेनी है हमें पापस इसी जगे डालके एक बार और बनाएंगे ठीक हैं दो बारे डिजाइन होगे हमारी फिर से एक, दो, तीन, चार चार चेंग छोड़के पाँच भी पहली चेंग में पहले तीन बार डबल क्रोश्या बनाएंगे हम अब तीन चेंग लेके बापस इसी जगे डालके एक बार और हमने बना ली तीन बार डिजाइन बन गई हमारी देखिए एक दो तीन तीन पर बनगे फिर से देखे हम चार चेन छोड़ेंगे चार चेन छोड़ेंगे पाँच भी पहले में पहले हम तीन डबल क्रोशर बनाएंगे देखे एक बापत इसी जगे डालके बनाएंगे दो और ये तीन अब 3 चैन लेकर 1, 2, 3 बापच इसी जगह डालके फिर से एक बनाएंगे थीक है फिर से हम 1, 2, 3 1, 2, 3, 4 4 चैन छोड़के 5 भी वाली में डालके पहले एक बनाया बापच इसी जगह डालके एक पार और बनाएंगे दो डवल क्रोश्य हो गई और एक 3 3 के बाद अब फिर से 3 चेन बना के वापस इसी जगह चाहे डालके एक बार और वनाएंगे ठीक है तो इस तरीके से हमें 8 बढ़ डिजाइन बनानी है इस तरीके से दिखे अब अभी आपको ऑपको एक 2 तीन 4 5 बार ढिख रहे हैं हम टोटल इसी वाली चैन में डालकर एक बार डबल क्रोशर बनाएंगे यहां पर फिर इसके पास वाली चैन में बनाएंगे दो हो जाएंगी हमारे पास फिर इसके पास वाली चैन में बनाएंगे तो तीन हो जाएंगी हमारे पास इस तरीके से तीन होगी इसके पास वाली चैन में बनाएंगे चार हो जाएंगी तो चौदा डबल क्रोशर के बाद हम आपको दिखाएंगे ठीक है दो दो करके फंदे निकालते हैं उसको डबल क्रोशर कहते हैं दिखिए हमने बना ली है काउंट करके दिखाएं दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, जारा, बारा, तेरा, चौदा ठीक है चौदा डबल क्रोशर हमारे पास हो गई है अब फिर से हम डिजाइन बनाएंगे तो दो चैन छोड़के तीसे बाली चैन में डालकर तीन बार हम डबल क्रोशर बनाएंगे इसमें दो हो गई, बापत यसी जगए डालकर बनाएंगे तीन बन जाएंगे हमारे पास अब तीन चैन लेकर और सेम जगे पर डालकर हमें एक बार और बनाएंगे ठीक है अब देखे एक, दो, तीन चार, चार चैन छोड़के पास बाली में डालकर बनाएंगे तीन बार बनाएंगे, देखे एक बना ली सेम चैन में दो बार और बनाएंगे फिर से तीन चैन लेके बापत इसी जगए डालकर एक बार और बनाएंगे ठीक है दो बार डिजाइन हमारी बन गई है तो जैसे अभी हमने बनाई थी आठ बार डिजाइन बनाई थी और साधा जो है आगे और पीछे का ठीक है अब जो तीन चैन हमने श्टाइडिंग में ली थी उसमें डालके इसको जोइन कर लिया अब देखिए हम फिर से तीन चैन बनाएंगे एक, दो, तीन तीन चैन बनाने के बाद देखिए इसके पास वाली चैन में डालेंगे इसमें डालकर हम दो बार डबल ग्रोश्य बनाएंगे एक और एक बार और बनाएंगे तो एक फंदा हमारा इदर से बढ़ जाएगा ठीक है तीन हो गए मारे पास अब इसमें एक बार बनाएंगे हम इसमें भी एक बार बनाएंगे इसमें भी एक बार बनाएंगे हर चैन में एक बार बनाएंगे लाश्ट वाले फंदा है जो लाश्ट इसके पास वाले में दो बार बनाएंगे ठीक है तो सब में हमने एक एक बार बना लिया अब लाश्ट के दो फंदे बचे हैं जब हमारे तो इसमें हम दो बार बनाएंगे एक और दो अब इसके पास वाले जो एक फंदा है इसमें एक बनाएंगे ठीक है तो इसी तरीके से में फंदा बढ़ाना है, लाश्ट में नहीं बढ़ाना है, अब देखे वाले डिजाइन आगया, तो इसमें डाल कर पहले हम एक डबल क्रोशर बनाएंगे, अब तीन चेन लेकर बापत इसी जगे डाल के तीन बार डबल क्रोशर बनाएंगे, एक, दो, और तीन, तो देखे हमारा जो बाजू के लिए जो हमने फंदे लेना, यहां पर हमें कोई भी फंदा नहीं बढ़ाना है, सेम डिजाइन है वट इसको उल्टा कर दिया, अब हमने, पहले हमने तीन डबल क्रोशर के बाद, तीन चेन ली हैं, फिर एक डबल क्रोशर बनाया है, तो फंदे हमारे फ्रंट और बैक पर ही बढ़ेंगे, जो हम डबल क्रोशर बना रहे हैं, सादा उसमें हमारे फंदे बढ़ेंगे, और जो बाजू पर जो डिजाइन डालने, उसको कोई मतलब चेंज कर देना है, और फंदे नहीं बढ़ाने है, कोई भी डिजाइन नहीं इसमें पहले एक डबल क्रोशर बनाएंगे, तीन चेन लेकर, सेम इसी जगे तीन बाज डबल क्रोशर बनाएंगे, पूरी डिजाइन बनाने के बाद आगे हम आपको दिखाएंगे, इतना हमने बना लिया है, अब फिर से हमारे सादे फंदे आ गये हैं, तो इसमें फिर से हम फंदा बढ़ाएंगे, इस सेकंड वाले में फंदा बढ़ाएंगे, और इधर भी सेकंड वाले में बढ़ाएंगे, ठीक है, तो कैसे बनाएंगे, देखिए, फर्स्ट वाली चैन में एक सिंगल, एक डबल क्रोशर बनाएंगे, फर्स्ट वाली जो चैन है, इसमें एक बार बनाएंगे हम इस वाले में और इसके पास वाली चैन में हम दो बार बनाएंगे इसमें एक बापत इसी जगे डालके एक बार और बनाएंगे तो दो हो जाएंगे हमारे पास ठीक है अब जितनी भी चैन है हर चैन में एक बार बनाएंगे और लाश्ट में लेकर आएंग जितनी भी चैन है हर चैन में एक एक बार बनाते हुए लास्ट तक लेकर आएंगे और लास्ट में हम फिर से फंदा बढ़ाएंगे देखिए लास्ट की दो चैन बची है तो इस वाले में हम दो बार बनाएंगे और फिर इसके पास वाली चैन में एक बार बनाएंगे तो फंदा हमें साइट से नहीं बढ़ाना है हर रो में इसी तरीके से बढ़ाना है फिर से डेजाइन बनानी है तो इसमें पहले एक डबल ग्रोशर बनाएंगे तीन चेन लेकर बापस इसी जगे तीन बार डबल ग्रोशर बनाएंगे एक दो और एक तीन ठीक है अब इसमें भी देखी सेम करना है में पहले एक double crochet बनाया फिर तीन चेन लेकर बापस इसी जगे डालके फिर से तीन बार बनाएंगे तो इस रो को हम ऐसे ही complete करेंगे फिर अगली रो में हम आपको बताएंगे आगे क्या करना है तो दो रो हमाई हो जाएंगी और इसको ऐसे हमने यहां तक बना लिया है दो रो complete हो करने के बाद तीन चेन लेली हमने फिर से अब देखिए फिर से फंदा बढ़ाएंगे इसमें डाला बापस इसी जगे डालके एक बार और बढ़ाएंगे तो एक फंदा हमारा बढ़ जाएगा यहां पर अब जितनी भी चैन है हर चैन में एक एक बार बनाएंगे हम हर चैन में एक बार डबल क्रोश्य बनाएंगे और लास्ट में फिर से हम फंदा बढ़ाएंगे ठीक है दिखिए इसमें हम फिर से इस जगह डालकर एक बापत इसी जगह एक बार और बनाएंगे फंदा बढ़ा दिया हमने फिसके पास वली चैन में एक बार बनाएंगे अब यह डिजाइन आगी अब देखिए इस्टार्डिंग में हमने तीन डबल क्रोश्य बनाएं था तो फिर से अब हम इसमें तीन बार बनाएंगे तो वस हमें हर रो में डजाइन को चेंज कर देना इसी तरीके से इसमें भी देखे तीन बार पहले हम डबल क्रोश्य बनाएंगे अब तीन चेंड लेकर बापस इसी जगें डालके एक बार और बनाएंगे इसमें भी सेम रिपीट करेंगे हम तीन ठीक है और फिर से हम तीन चेंड बनाके सेम इसी जगे एक बार डबल क्रोश्य बनाएंगे तो इसी तरीके से पूरी रो हम पूरी रिजाइन कंप्लीट करेंगे फिर आगे आपको दिखाएंगे तो हमने पूरी रिजाइन बना ली है अब फिर से हम फंदा बढ़ाएंगे इसमें तो देखें फर्स्ट वाली चैन में हम एक बार बनाएंगे और सेकंड वाली चैन में दो बार बनाएंगे तो फंदा हमेशने हमें इसी तरीके से बढ़ाना है इस पूरी रिजाइन में हमने इसी तरीके से bढ़ाया है फंदा ठीक है तो इस वाट का धिहान रखें कोई चैंज नहीं है कोई टफ नहीं है जब आप लोग बनाना स्टार्ट करेंगे तो आपके समझ आ जाएगा तो एक बार इसको जरू ट्राइगे करें तो इस रो में हम जितनी भी अभी होगी चैन दिख रहे हैं हर चैन में बनाएंगे और लास्ट वाली चैन में दो-वार बनाएंगे जैसे कि हम फंदा बढ़ा रहे हैं उसी तरीके चे बढ़ाएंगे, तो सब में हमने एक एक बार डबल क्रोशर बनाया है, लास्ट वाले में फिर से हम एक ही चेन के अंदर दो बार बनाएंगे, इसमें एक और ये दो, फिर सके पास वाली चेन में एक बार बनाएंगे हम, अब जो डिजाइन है, इसमें फिर से हमें रिपीट करना है, जैसे हमने फ़र्ष वाली डिजाइन बनायी थी, वैसे बनाना है, पहले तीन बार डबल क्रोशर बनाएंगे, एक, दो, और एक, तीन, अब तीन चेन लेके, सेम इसी जगे हमें एक बार बनाना है, तो इस रो को हमें से ही complete करेंगे, तीन रो हमारी बन जाएंगी, फिर आगे हम आपको बताएंगे आगे क्या करना है, तो देखिए अभी हमारी तीन रो बनी है, इसी तरीके से हमें फंदा बढ़ाते जाना है, ठीक है, इसी तरीके से हमें फंदा बढ़ाते हुए, अभी तीन रो बनी है एक बार हम आपको और दिखा दें देखिए देखिए तीन चैन लेकर इसके पास वाली चैन में हम दो बार डबल क्रोशा बनाएंगे इसमें दो बार बनाएंगे फंदा बढा लिया एक हमने अब जितनी भी चैन है हर चैन में एक एक बार बनाएंगे हम और लास्ट में भी ऐसे ही फंदा बढाएंगे ठीक है सब में हम एक एक बार बनाएंगे और लास्ट में भी हम दो बार बनाएंगे देखे इसमें एक बार और बना लिया अब इसमें भी हम एक बार बनाएंगे अब डिजाइन देखे फिर से अब यहाँ पर हमने पहले तीन डबल क्रोशर बनाई है तो इसमें पहले हम एक बार बनाएंगे फिर तीन चेन लेके फिर तीन बार बनाएंगे ठीक है तो बस डिजाइन आपको हर रो में चेंज करना है देख लेना है कैसे बनाई है उसी हिसाब से आपको चेंज कर देना है तीन चेन लेके अब तीन डबल ग्रोश्या तो अभी हमारी चौथी रो चल रही है टोटल हम 15 रो तक ऐसे ही फंदे बढ़ाएंगे जब 15 रो हमारी हो जाएंगी उसके बाद हम आपको मुढधे जोइन करना बताएंगे ठीक है इसी तरीके से डिजाइन चेंज करना है पहले तीन डबल क्रोश हमने बनाई थी फिर अगली रो में पहले एक कर दिया इसी तरीके तक हमने ऐसे ही फंदे बढ़ाएंगे तो अब हम इसको जोइन करेंगे तो अगर आपको इससे बड़ा साइज बनाना है तो हेल्थ के हिसाब से आप मुढ़े और भी बढ़ा सकते हैं 16-17 रो भी कर सकते हैं तो 12 साल तक की लड़की के अराम से आने वाला है अब हम इसको ज चैन बनाएंगे तीन यहाँ पर ठीक है तीन चैन बना ली हमने अब इसके पास वाली चैन में पहले हम दो फंदा बनाएंगे एक बापत इसी जगे बनाएंगे तो दो हो जाएंगे हमारे पास ठीक है एक फंदा हमने फिर बढ़ा लिया अब जितनी भी चैन है हर चैन में गयर में यहां दो बहिंगे, ऐसे बनाते हुए यहां तक लेकर आइंगे, लल्स्ट तक विस्ट में आपको बताएंगे आगे क्या करना है, तो देखें हमने इतना बना लिया है, वाले में हम दो फंदे बनाएंगे, एक ही चैन के अंदर यहां पर भी हम दो बार बनाएंगे इसके पास वाले में एक बनाया अब इसको जॉइन करेंगे हम देखिए यह जो डिजाइन है मुढ़े पर हमारी बाजू पर इसको छोड़ कर और पीछे के साइड वाले जो फंदे हैं इसको यहां पर जॉइन करेंग तो यह first वाली chain में डालकर एक double grocery बनाएंगे हम ठीक है मुढ़ा हमारे जोईन हो गए इसके पास वाले में हम दो बार बनाएंगे एक और यह दो यह last वार हम फंदा बढ़ा रहे हैं विसके बाद हमें फंदा नहीं बढ़ाना है ठीक है की तो इस तरीके इवा के सब्ऻये एक मुटा जोइं हो गया है कि इवर हमारा जोइन हो गया अब जितनी भी चैन दिखेंगी हर चैन में हम एक बार बनाते हुए cómo केग़ा डबल क्रोश Колते ने दूसे साइड में लिका रहेंगे जितनी भी चैन है हर चैन में एक एक बार बनाते हों यहां तक लेकर आएंगे ठीक है अब इसमें भी हम फंदा बढ़ाएंगे लास्ट बार फंदा बढ़ा रहे हैं इसके बाद हमें कोई भी फंदा नहीं बढ़ाना है इसमें भी एक बार बनाया हमने अब इसको जो श्टार्डिंग हमने थिरी चैनल लीती हैं दूसे साइड में इसमें डाल के जॉइन करेंगे तो दोनों मुठ्डे हमारे जॉइन हो जाएंगे कि अथे दोनों मुढ्डे हमारे जूइन हो गए अब हमें मुढ्रे को नहीं चूना है अब सिर्फ सिर्फ हमें इसको बनाना है सिर्फ डबल क्रोश करना जितनी चैन है उतनी इस भी comparison, नहीं बढ़ाना है जितनी चैन है हर चैन में एक एक बार डबल क्रोशर बनाते हुए इसको राउंड राउंड बनाते हुए इसकी लेंद्थ पूरी करने है जितनी भी आपको लंबाई रखनी है स्वेटर की उसे साब से रखने है तो हम आपको थोड़ा सा और बता दें तो आई होप आपके समझ आ रहा होगा देखें तीन चैन बनाके अब इस फर्स्ट वाली चैन में डालकर एक डबल क्रोशर बनाया इसके पास वाले में एक बनाएंगे पर इसके पास वाले में एक बनाएंगे पर इसके पास वाली चैन में भी एक बनाएंगे हम तो जितनी भी चैन है हर चैन में एक बनाते हुए इसको कम्प्लीट करेंगे और कोई भी फंदा नहीं बढ़ाएंगे ठीक है इसको पूरा इसे ही बनाते हुए लेकर आएंगे और जो इस्टार्डिंग में तिरी चैन लीथी इसमें डालके इसको जोईन करेंगे तो देखिए जितनी भी चैन है, हर चैन में हमें एक एक बार डबल ख्रोशा बनाने कोई भी फंदा नहीं बढ़ाने है इसको ऐसे ही लेंद पूरी करेंगे जितनी भी आपको स्वेटर की लेंद रखनी है उसे साबसे बना लें उसके बाद हम नीचे का बाउडर आपको बनाना बताएंगे प्लस बाजू बनाना बताएंगे और हाँ इसको आप एक दिन में भी कंप्लीट कर सकते हैं अगर आप continue बैठेंगे तो मैंने इसको सिर्फ एक दिन में कंप्लीट किया है तो आप भी बना सकते हैं जरू ट्राइएंगे अब हम आपको यह बाजू बनाना बताएंगे और जो है नीचे का बाउडर बनाना बताएंगे कैसे बनाना है ठीक है तो पहले हम बाजू को यह नाप बता दें आपको देखिए बाजू पर कुछ नहीं किया है जैसे हम डिजाइन बना रहे थे बैसी बनाते हैं इसकी लेंथ हमने पूरी की है तो हमने ग्यारा इंची की नीचे की लेंथ बनाई है टोटल जो है हमारी बाजू 21 इंची बनी है तो आप अपने हाथ के एकॉर्डिंग बनाए 21 इंची बनी है तो हम आपको बता दे, जैसी हम डिजाइन बनाते हैं आ रहे थे, सिम बैसी हमने बाज़ू पर डिजाइन बनाई है ठीक है यहाँ से लेकि यहाँ तक हमने इसकी लेंड़ पूरी कर ली है अब हम नीचे का बाउडर आपको बनाना बताएंगे तो पहले हम आपको बाउडर बनाना बताएंगे बाद में बाजू बनाना बताएंगे ठीक है तो यहां पर सबसे पहले तो हम तीन चैन बनाएंगे तो सबसे पहले हमने तीन चैन बनाने है यहां पर एक तीन चेन बनाने के बाद इसी जगे डालके एक डबल क्रोशर बनाएंगे चेन को काउंट किया तो दो हो गई हमारे पास बापस इसी जगे डालेंगे और तीन डबल क्रोशर ठीक है अब 3 चैन लेकर वापस इस जगे डालके एक बार और डबल क्रोशे बनाएंगे ठीक है इस तरीके से अब हम 4 चैन छोड़ेंगे एक, 1,2,3,4 चार चैन छोड़के पांच-पी बाली चैन में पहले 3 बार डबल क्रोशे बनाएंगे एक, दो, और ये तीन, ठीक है, अब फिर से तीन चेन लेकर, तीन चेन लेकर, एक, दो, तीन, बापत इसी जगे डालके एक बार और बनाएंगे, तो इस तरीके से डिजाइन बनेगी, फिर से हम चार चेन छोड़के, पांच भी वाली चेन में फिर से डालेंगे, तो इस तरी कि तो पहले हमें 3 बार डबुल क्रोशय बनाना है का तीन चैन लेकर स्यम इसी जगे डालके एक बार और बनाएंगे थिक है इस तरीके से डेजाइन बनेगी फिर एक दो तीन तीन चार चैन छोड़के पांच पहली में फिर से हम तीन बार बनाएंगे एक दो तीन अब तीन चेन लेके सेम इसी जगए फिर से डबल क्रोश्र बनाएंगे इस तरीके से ठीक है तो इस रोको मैं ऐसे ही complete करना है फिर आगे हम आपको बताएंगे आगे क्या करना है देखे चार चेन छोड़के पाँच भी बली चेन में पहले हमने तीन बार डबल क्रोशर बनाना है चेन लेके बापत इसी जगर डालके एक बार और बनाएंगे ठीक है तो इसी तरीके से पूरी रो हम complete कर लेंगे फिर आगे हम आपको बताएंगे आगे क्या करना है तो पूरी रो हमाई बन चुकी है हमने इसको join कर लिया अब फिर से हम 3, 4, 5 और 6 6 चैन लेकर सिम इसी जगे डालके 3 बार double crochet बनाएंगे 1, 2, 3, ठीक है तो बस हमें design को change कर देना है जैसे कि इस design में हमने पहले 3 double crochet बनाया था तो इस वार पहले हम 1 double crochet बनाएंगे फिर 3 चैन लेकर 1, 2, 3 बापस इसी जगे 3 बार double crochet बनाएंगे बस हमें design को change कर देना है 3 double crochet बनाया था तो एक पहले बनाएंगे तो इस रो को हम ऐसे ही कंपलीट करेंगे जितना भी आपको बाउडर रखना हो इसे सबसे बना लें हम पूरी रो कंपलीट करने के बाद आपको बाजू बनाना बताएंगे ठीक है देखे हमने तीन रों बनाई है बाउडर पर और इतना हमारा स्वेटर बन गया है अब हम आपको बाजू बनाना बताएंगे तो बाजू के लिए देखे क्या करेंगे हम देखे हम पहले हम आपको समझा दें देखे डिजाइन सेम करनी है हमें कुछ नहीं करना है यहां से टीन श हैं तो आपको डिखें आपको तो यहां तक हमें धाधा बनाना होगा जो डिखेंए तो हमें यहां यहां से यहां तक गेर बढ़ानी है तो कैसे बढ़ानी हम आपको बता दें जैसे कि हमने यहां पर को जोईन करेंगे इसमें ठीक है है हमने उन को जोईन कर लिया है अब इसको हम बीच में लेकर आएंगे यह दिखिए जो बीच का पोश्चन है हम आपको दिखा दें यह बीच का जो है जो बीच का पोश्चन है इसमें जो बीच में एक आपको फंदा दिखेगा इसके अंदर अनदर हमें डालके इसके अंतर हम डालेंगे, और इसके अंदर तीन बार 20 छे बनाएंगे, इस जगर, तो पेहले हम तीन करोशे बनाएंगे तीन बार 20 छे बनौत नदर है तो आप जोने के बाद , ज़खने और भag इस वाद प्रनाएंगे एक, दो और ये तीन तीन चैनल लेके सेम इसी जगे डालके एक बार और डबल क्रोशर बनाएंगे ठीक है इतना हो गया अब इसको हम इस वाले डिजाइन पर लेकर जाएंगे ये दूसरी डिजाइन है जो बाजू की इस पर लेकर जाएंगे इसमें सिलिप इस्टिच करेंगे इस तरीके से फंदा बनाएंगे देखिए इस तरीके से बनाते हुए बीच में लेकर आएंगे तो अब बाजू पर हमने आठ डिजाइन डाली थी एक हमने और बढ़ा ली नो डिजाइन हो गई हैं अब हम यहां तक आ गए हैं यहां पर हम फिर से 3 चैन बनाएंगे आपको दिखा दें देखिए यहां तक हम आ गए हैं अब हमारे बाजू पर 9 डिजाइन हो गई है एक बीच में हो गई है और 8 हमने पहले बनाई थी तो इस तरीके से हो गई है हमने बीछ में यहां पर आगे अब 3 चेन बना के ज्ञारे यहां पर हमारी डिजाइन में पेहले हमने 3 डड डबना रखा है तो इसलिए अब हम पहले छे चेन बनाके छे चेन बनाने के बाद तीन डबल क्रोशे इसके अंदर बनाएंगे तो बस आपको डिजाइन देख लेना है पहले अगर तीन डबल क्रोशे पहले ही बनाएं तो आपको पहले एक डबल क्रोशे बनाना है एक या जैसे हम आपको इसमें दिखाएं इसमें पहले तीन डबल कुरोष्र हैं तो इसमें पहले हम एक डबल कुरोशर बनाएंगे और 3 चैनलेकर बापस इसी जगे डालके 3 डबल कुरोषर बनाएंगे एक, दो और ये लाष्ट तीन ठीक या फिर से देखिए इस वाली डिजाइन में तीन डबल क्रोश्य पहले हैं तो हम पहले एक बनाएंगे फिर तीन चैन लेकर बापत इसी जगे तीन बनाएंगे एक दो और एक तीन ठीक है इसी तरीके से इसमें बनाएंगे पहले एक डबल क्रोश्य एक फिर तीन चैन फिर तीन तो इसी तरीके से इस पूरी रो को हम complete करेंगे अभी हमें साधा बनाना है जिसे भी हम बना रहे हैं पहले एक डबल क्रोश्या बना रहे हैं फिर तीन चैन फिर तीन डबल क्रोश्या इसके अगली रो में पहले हम तीन डबल क्रोश्या बनाएंगे फिर तीन चैन और एक डब बढ़ाएंगे ठीक हैं तो इस रॉम में हम पुरे इसको complete करेंगे इसके बाद जो हैं उसमें हम देखि शार्डिंग में तीन डबल क्रोश्रा है तो इस में इसके अगली रूम पहले एक डबल क्रोश्रा प executive को भूached की तिन डबल क्रोश्रा इस तरीके से हम देशाइन को चेंज करते हुए नौ रो बनाएंगे नौ रो होने के बाद देखिए इतना हमारा बन गया है अब हम फंदा बढ़ाएंगे तो फंदा के वह हम आपको बताते हैं देखिए यहां पर सबसे पहले तो अभी तक हम तीन डबल क्रोशर बनाते हुए आ रहे थे अब हमें चार डबल क्रोशर बनाना है ठीक है तो इस वाले में हम डालकर पहले तीन चैन बनाएंगे दीखे, बीच में डालकर दीखे, यहाँ पर डालकर सिंगल कروशे बनाकर तीन चेंड ले ली और चेंड को काउंट किया तो एक डबल क pressing हमारे पास हो गया है, तीन बार हम और बनाएंगे दो हो गया 3 और चार अब इतक हम 3-3 डबल क्रोशे बना रहे थे बाट आप हमने 4 बना लिया अब 1-2-3 3 चैन लेके फिर से 1 डबल क्रोशे बनाया ठीक है अब फिर से इसमें 4 डबल क्रोशे बनाएंगे इस जगे डालके पहले 4 डबल क्रोशे चैन और एक डबल क्रोशा ठीक है एक दो एस Cruz को ऊध्ण हे और इंद शार चार डबल क्रोशर के बाद हम विए रवान चैन बना के सी जगे एक डबल क्रोशा बनाएंगे नौरow आए पर इस तडancingस में हमकर भी आण में में गरीग करेंगे चाय म चैन उसके बाद हम 3 चैनल लेकर बापस इती जगें एक डबल ग्रोशर बनाएंगे तो इस रो को हम ऐसे ही complete करेंगे और सेम ऐसी ही हम अगली रो भी बनाएंगे ठीक है अगली रो में भी हम 4-4 डबल ग्रोशर ही बनाएंगे कि हमने पूरी रो बना ली है अब जो स्टार्डिंग में थ्री चैनल ली थी इसमें डालके इसको जॉइन करेंगे और इसको जॉइन करते हुए हम बीच में लेकर आएंगे स्टार इसको इस तरीके से बीच में लेकर आएंगे अबहल। हम छे चैन बनाएंगे पांच और छे चैन मैं बना ने के वाद ऑब दिखें इसी जगें हम 44 बैर गरॉष आएंगे , 2 3 और 4 ठीक, है तो डेजाइन थोड़ा सा शेंज कर देना है और इसी तरीके से बनाएंगे पहले एक double crochet फिर तीन चैन एक दो तीन अब चार double crochet एक दो तीन और चार तो इस रो को हमें ऐसे ही बनाना है ठीक है इसमें भी पहले एक double crochet बनाएंगे अब तीन चेन चार चेन भी ले सकते हैं ठीक है अब फिर से चार डबल क्रोशा तो इस रो को हम ऐसे ही बनाएंगे इसके अगली रो में हम आपको बताएंगे ऐसे ही बनाते हुए हम लाश्ट तक लेकर आएंगे ठीक है यहां तक लेकर आएंगे तो हमें यहां तक आ गए हैं अब इस टार्डिंग में जो हमने चैन ली थी इसमें डाल के इसको जोईन करेंगे ठीक है अब इसके अंदर पहले हम तीन चैन बनाएंगे और चैन को काउंट किया तो हमारे पास एक डबल क्रोशर हो जाएगा अभी हमने 4 double crochet बनाए था, 2 रो में हमने 4-4 double crochet बनाई है, अब हम 3 रो में 5-5 double crochet बनाएंगे, ठीक है, इसमें 4 है, तो अब हम 3 रो में क्या करेंगे, 5-5 बनाएंगे, देके, इसमें डालेंगे, चेन को count किया, तो 2 double crochet होगी हमारे पास, 3, 4, lean last, 5, त्यक्ति पांच डब्ल क्रोशय चार्चैन बनाएंगे सब्सक्राइब के लिए यह दो तीन चार चारगान के लिए एक डब्ल क्रोशय ने लिए ठीक है आफ फिर से इसमें पांच डब्ल क्रोशय पहले बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और लास्ट पांच, पांच डबल क्रोश्या के बाद हम चार चैन बनाएंगे, चार डबल क्रोश्या के बाद बापस इसी जगे एक डबल क्रोश्या ठीक है, तो इस रो में हमें पांच पांच डबल क्रोश्या बनाना है, पहले पांच डबल क्रोश्या फिर चार चैन और फिर एक डवल क्रोश्य ठीक है दीके पहले हम 5 बनाएंगे 2 हो गई 3 4 और लास्ट 5 पाँच डवल क्रोश्य के बाद 4 चैन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार ठीक है और बापत फ़ी जगे एक डवल क्रोश्य है तो देखें तोटल हमें तीन रो बनाने हैं पांच की अभी हमारी एक रो चल लए है दो रो और बनाएंगे उसके बाद आगे आपको दिखाएंगे देखें एक देखें यहां से हमने बनाया था एक दो तीन चार पांच इसमें पांच बनाया था हमने देखें कि तीन रों ने बनाई है पांच की एक दो तीन चार पांच इसमें पांच और इसमें पांच तीन रों बनाने के वाद अब हम फिर से फंदा बढ़ाएंगे तो हम छे डबल क्रोशर बनाएंगे देखिये लेने के बाद चैन को काउंट किया सुरी तीन चार पाँच छे आठ चैन बनाएंगे हम आठ चैन बनाने के बाद बापत इसी जगे डालकर और हम छे डबल क्रोशे बनाएंगे देखे एक हो गया दो तीन चार पाँच और ये लाश्ट उच्छे ठीक एच्छे डबल क्रोशे हो गया तो हमने एक डबल क्रोशे हैं यहाँ पर बढ़ा लेना है इसमें डालेंगे एक डबल क्रोशे फिर पाँच चैन बनाएंगे एक दो तीन चार और पाँच पाँच चैन बनाने के बाद फिर छे डबल क्रोशे एक दो तीन चार चार हो गया 2, 3, 4, 5 और यह लाश्ट 6 ठीक है तो इसी तरीके से हमें 6, 6 डबल क्रोशर बनाना है अब इसमें देखें पहले हम एक डबल क्रोशर बनाएंगे फिर 5 चेन लेकर 1, 2, 3, 4 और 5 5 चेन लेने के बाद फिर से हम 6 डबल क्रोशर बनाएंगे तो इसी तरीके से पूरी रो को हम complete करेंगे उसके बाद एक रो हम और बना लेंगे फिर हम आपको दिखाएंगे ठीक है एकदम सिंपल है जब आप लोग बनाना स्टार्ट करेंगे तो आपके समझ आ जाएगा इस रो में हमें छेचे डबल कुरूशर बनाना है इसके बाद एक रो हम और बनाएंगे ठीक है यह दो बना लेंगे हाथ के कोर्डिंग बना लेंगे जितनी भी लंबी बाजू रखनी ह है तो पूरा स्टर बन गया है बहुत प्यारी सी बाजू लगती है अच्छा आपको एक टिप्स देना है देखिए इसको आप क्या करें दोनों बाजू पर हमने डिजाइन डालिए अगर आप इसमें स्टोन जो होते है ना वाइट कलके छोटी-छोटी स्टोन होते हैं पू बहुत ज्यादा पसंद है इस स्टर आपको कैसा लगा कॉमेंट करके बताएं और हां अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इस्टोन लगाने के बाद इसको दिखा हूं तो मुझे बहुत सारे कॉमेंट करें हम अपने नए वाले चैनल और फैशन टिप्स पर इसको इसका 今天 पड़से से क्षा हौ次 सका बगाने कॉमें से कॉमेंट करके दोस्भाएं आपको का chamber ये बहुत सारी के सारी क मॉमें इसका नहीं हैं ए हैं और हैं ऑ Te